हेलो दोस्तों, गोंज में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। बहुत दिनों से मैंने ये वीडियो बनाने के बारे में सोच रहा था, लेकिन आज हमको मौका मिला है। What to do after tenth, यानी दसवीं पास करने के बाद क्या करें, क्योंकि करियर यहीं से शुरू होता है। कोई भी बच्चा का करियर दसवीं के बाद ही शुरू होता है। तो अगर बच्चा दसवीं पास कर गया, उसको तुरंत बाद उसको कोई प्रोग्राम करने की योजना बना रहा है, लेकिन उन्हें यह नहीं पता कि हम कहाँ से शुरू करें, तो आप निश्चित रूप से सही जगह पर आ गए हैं। और ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। अंतिम तक आप बने रहिए, आपका जितना प्रॉब्लम है सब सॉल्व हो जाएगा। लगभग तीस साल का एक्सपीरियंस है दोस्तों। सुनिए, सबसे पहली बात, मैट्रिक के बाद क्या करें, कौन सोचेगा? वही सोचेगा जिसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, जिसका पारिवारिक स्थिति बहुत खराब है, जिसको पढ़ने के लिए माँ-बाप ज़्यादा पैसा नहीं दे सकता या बाहर पढ़ा नहीं सकता है, तो वो तो सोचेगा ही, कोई भी सोचेगा कि भाई कौन ऐसा कोर्स करें ताकि मेरा पढ़ाई भी हो जाए और आर्थिक स्थिति भी सुधर जाए, ताकि आगे चाहूँ तो पढ़ाई भी करूँ और घर का जो पारिवारिक स्थिति है वो भी ठीक से चले। तो इसका मेन कारण है गरीबी। अगर जो गरीब बच्चा है, कितनों अच्छा मार्क्स लाया है, लेकिन वो तो पहले यही सोचेगा कि मैं कैसे कोई ना कोई जॉब करूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दसवीं के बाद यदि आप सोच रहे हैं क्या करें, तो देखिए बहुत कोर्स हैं। तो सुनिए ध्यान से, डिजाइनिंग, इंजीनियरिंग, व्यवसाय, प्रबंधन, कंप्यूटर, विज्ञान, कला, पत्रकारिता आदि, इतना कोर्स है कि आप कोई भी कोर्स आराम से कर सकते हैं टेंथ के बाद। अब आप सोचेंगे कि भाई ठीक है, इतना तो हम कोर्स कर सकते हैं, लेकिन कौन कोर्स करें, तो उसका भी सॉल्यूशन मेरे पास है। अगर आपको कोर्स चयन करने में दिक्कत हो रही है तो आप क्या करें, सबसे पहले आपका जो रुचि है, जिसमें आपको सबसे अच्छा लगता हो, वो सोचें। जिस भी फील्ड में हो, जिसमें आपका ज़्यादा रुचि हो, आप आराम से कर सकते हैं। फिर उसका एक सूची बनाएं कि आप किस किस में आप रुचि रखते हैं, किस किस में आप कुछ कर सकते हैं।
उसके बाद रुचि के आधार पर आप तुलना करें कि कौन वाला करेंगे तो अच्छा लगेगा, इस कौन वाला करेंगे तो इससे अच्छा लगेगा, और कौन वाला करेंगे तो और इससे अच्छा लगेगा। आपस में ही तुलना किया करो। उसके बाद भविष्य और करियर के आधार पर सोचो कि इसमें ये भविष्य है, इसमें ये भविष्य है, इसमें ये करियर है। उसके बाद अगला जो सबसे इम्पोर्टेंट, आप खुद ज़्यादा नहीं सोच पा रहे हैं या नहीं डिसीजन ले पा रहे हैं, तो आप जिस फील्ड में जाना चाहते हैं, जिस भी फील्ड में जाना चाहते हैं, उस फील्ड के जो काबिल व्यक्ति है या उस फील्ड में जो पारंगत है उसके पास जाइए, उसको पूछिए। आसपास में ज़रूर कोई होगा, नहीं है तो संपर्क कीजिए। ठीक है, तो आपका समस्या समझिए खत्म, आगे आप आराम से आपका हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन हो गया। तो इस तरह दो दोस्तों आप अपना सॉल्यूशन दूर कर सकते हैं। अब तो रही बात आपका सॉल्यूशन दूर कीजिएगा, लेकिन अब देखिए थोड़ा सा हम सॉल्यूशन आपको बता दे रहे हैं। आगे करना तो सब आप ही को है। क्या कि आपका अगर ज़्यादा झुकाव आर्ट्स तरफ है यानी कला तरफ है, तब आप क्या क्या कर सकते हैं, ध्यान सुनिए। Diploma in diploma in graphic design, certificate course in spoken English, certificate course in functional English. ठीक है, आपका अगर ज़्यादा झुकाव कॉमर्स की तरफ है तो आप क्या करेंगे, सर्टिफिकेट इन एनिमेशन, हालांकि आर्ट्स वाला भी ले सकता है, certificate in Tally, diploma in banking, diploma in computer application. अगर आपका झुकाव साइंस की तरफ ज़्यादा है तो diploma in information technology, certificate in diesel mechanism, diploma in dental mechanic mechanics, diploma in dental hygienist, diploma in hospital aids, diploma in rural health service, pathology lab technician, diploma in paramedical या पैरामेडिक नर्सिंग। ये बहुत कोर्स हैं, आप इसमें से आप रुचि के अनुसार कर सकते हैं। अब रहा आगे whattodoafter10th, 10th के बाद क्या करें। बच्चों सबसे पहली बात तो टेंथ के बारे 10th के बाद क्या करें सोचने का बात ही नहीं होता है, लेकिन मजबूरी में सोचा जाता है, क्योंकि उसका स्थिति ऐसी है ही कि उसको सोचना ही पड़ रहा है कि 10th के बाद क्या करें। हालांकि उनको 12th के बाद सोचना चाहिए, लेकिन ऐसा स्थिति घर का या परिवार का या जिस भी तरह का स्थिति समझिए कि इतना स्थिति ऐसा रहता है कि सोचना पड़ता है। तो ठीक है, कोई बात नहीं, उसका सॉल्यूशन के लिए मैं हूँ, आपको टेंशन नहीं लेना है। जब बोलिए मैं हाजिर हूँ, जैसे बोलेगा आपका कोई प्रॉब्लम हो वीडियो बनाने के लिए मैं तैयार हूँ। बहुत दिनों के बाद ये वीडियो मैं लाया हूँ। अब देखिए आगे मैं बता रहा हूँ, हम लोग सब्जी खाते हैं दोस्त, आलू, आलू सबको जानते हैं, ठीक है, पोटैटो, ठीक है ना। अब आलू के बारे में देखें, वो ऐसा सब्जी है जिस सब्जी के साथ मिला दो उसका टेस्ट ही बदल देगा। अब बताइए किसके साथ आलू नहीं खाया जाता है? हम तो बहुत जगह मीट के साथ भी खाते हुए देखे हैं, तो सबके साथ खाया जाता है, यानी वो सब्जी ऐसा सब्जी है कि सब साथ खाया जाता है। तो वैसे ही हम कोर्स आपको बता रहे हैं 10th के बाद सबसे बम्पर कोर्स। देखिए बम्पर कोर्स में देखिए क्या क्या है। पॉलिटेक्निक कोर्स, पॉलिटेक्निक कोर्स में देखिए क्या क्या, diploma in computer programming, graduate certificate in mark certificate in marketing management, graduate certificate, graduate नहीं, ग्रेजुएट सर्टिफिकेट। जैसे नई शिक्षा नीति में होता है एक साल में सर्टिफिकेट मिलता है, दो साल में डिप्लोमा मिलता है, तीन साल में डिग्री मिलता है, चार साल में स्पेशलाइजेशन मिलता है। वैसे ही diploma in petroleum engineering, diploma in business administration, diploma in animation arts and design. ये तो होगा पॉलिटेक्निक। पॉलिटेक्निक का स्कोप भी बहुत है, प्रत्येक राज्य सरकार उसमें एग्जाम लेती है, इंटरेस्ट थ्रू होता है, उसमें प्राइवेट सरकारी सब संस्थान उसमें पार्टिसिपेट लेते हैं। उसके बाद हो गया IT and computer, information technology and computer, इसका तो आज ज़माना ही है। इसमें क्या क्या कर सकते हैं देखिए, diploma in computer application, certificate in social media management, अगर मीडिया में आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है तो diploma in diploma in hardware maintenance, certificate course in search engine marketing. मतलब आप देखेंगे बाज़ार में क्या चीज़ ज़्यादा सेल होगा, मार्केटिंग में क्या चीज़ ज़्यादा मांग होगा, आप उसका सर्च करेंगे। कंप्यूटर टेक्निकल डिप्लोमा। फिर आगे है ट्रैवल एंड टूरिज्म, तो बहुत मस्त जॉब है, आराम से रहे ट्रैवल एंड टूरिज्म में। फॉरेन से भी बहुत टूरिज्म आते हैं। इसके लिए अगर आप इसके साथ साथ एक कोई भाषा, इंग्लिश को तो जानना ही होगा, इस इंग्लिश के अलावा चाइनीज या मंदोरियन बोला जाता है इसको, स्पेनिश, फ्रांसीसी, जर्मन, ये सब भाषा में से आप कोई एक सर्टिफिकेट कोर्स कर लेंगे या जान जाएंगे तो आप तो बल्ले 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 बल्ले। इसके अलावा आजकल तो अरबी भाषा का भी प्रचलन हो गया, तो कोई एक भाषा सीख लिए, सीख लीजिए, आराम से कीजिए। तो ये तो हो गया ये IT travel and tourism का। उसके अलावा और और है आईटीआई कोर्स भी कर सकते हैं। आईटीआई में जैसे fitter, turner, machinist, electrician, welder, plumber, ये सब दो या छः महीना साल भर का और दो साल का कोर्स होते हैं, इस सब में भी जा सकते हैं। अब ये तो अब जा सकते हैं। अब 10th के बाद क्या करें, मैं आपको एडवाइस कर रहा हूँ क्या करें।
जिसका तूती बोलता है अभी बाजार में, और वो करेंगे तो आपका भी तूती बोलेगा। अब सुनिए, टॉप फाइव डिप्लोमा कोर्सेस। मैं आपको पाँच महत्वपूर्ण डिप्लोमा कोर्सेस बताने जा रहा हूँ, जहाँ से आप बेरोजगार नहीं बैठेंगे, एकदम मस्त होकर लौटेंगे और आप याद रखेंगे कि जो सर हमको बताए थे वो करके मेरा ज़िंदगी बदल दिया। आगे देखिए कौन कौन कोर्स है। डिप्लोमा इन होटल मैनेजमेंट। दोस्तों, आदमी कमाता है क्या है? खाने पीने, खाओ पियो मौज करो, कमाओगे तो मौज करोगे। कहाँ जाते हैं खाने पीने? होटल में। आप ही के पास आएगा। होटल मैनेजमेंट कोर्स कीजिए, सब अच्छा अच्छा करना। देखिए जो जो भी कमाएगा खाएगा पिएगा आप ही के पास जाएगा। वहाँ आपका अच्छा जॉब है। ये प्राइवेट गवर्नमेंट दोनों सेक्टर में ये होटल मैनेजमेंट होता है। ये एक साल का कोर्स है। इसमें फी जो है गवर्नमेंट में पचास हज़ार से नीचे ही लगता है और प्राइवेट में तो पचास से दो लाख के बीच। आप देख लेंगे अलग अलग कॉलेज में भेरी थोड़ा मोड़ा कर सकता है। उसके बाद प्लेसमेंट दो से चार लाख लाख के बीच आपका तुरंत प्लेसमेंट हो जाएगा। बाकी आपका जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा फिर आपकी सैलरी बढ़ते जाएगी। इंस्टीट्यूट, अब इसके बारे में देखिए कौन कौन इंस्टीट्यूट है। I H M Kolkata, I H M Bangalore, Vels university Chennai, Parul university Vadodara, S R M university hotel management Chennai. S R M university तो जानते हैं, इसका प्रचार भी बहुत देते रहता है, ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। तो आप इच्छा अनुसार देख लें, उसका जहाँ एग्जाम होता है एग्जाम दें और जाएं, आप आराम से जाएं। दूसरा दूसरा महत्वपूर्ण डिप्लोमा कोर्स है डिप्लोमा इंजीनियरिंग, जो हम आलू का आपका उदाहरण दिए थे। इसका अगर आपको इंजीनियरिंग लाइन में जाना है, इंजीनियरिंग करना है, तो आपको डिप्लोमा इंजीनियरिंग यानी जिसको हम लोग सीधा सीधी भाषा में पॉलिटेक्निक भी कह सकते हैं। तो पॉलिटेक्निक में जानते ही हैं क्या क्या होता है, सब चीज़ होता है। इलेक्ट्रिकल होता है, मैकेनिकल होता है, वो उसके अलावा कंप्यूटर साइंस होता है, आईटी होता है, सबका डिप्लोमा कोर्स होता है। अब उसको करें, उसको करने के बाद आप बीटेक भी कर सकते हैं। देखिए दो टेन प्लस टू करके जाएगा, उसको जितना समय लगेगा बीटेक करने में, आपको भी उतने ही समय लगेगा। अब बोलेगा ऐसा कैसे सर? तो सुनिए, जैसे आप तीन साल कोर्स कीजिएगा पॉलिटेक्निक, मान लीजिए कंप्यूटर साइंस से किए डिप्लोमा या इलेक्ट्रिकल किसी से किए, तो तीन साल लगेगा। लेकिन आप बीटेक में एडमिशन लीजिएगा तो आपको एक साल लेस हो जाएगा आपका बीटेक, यानी तीन साल तीन साल छः साल। अब वो दो अगला को देखिए, वो जो बीटेक करेगा दो साल आईएससी करेगा और चार साल बीटेक करेगा, छः साल बराबर हुआ, मजा आया ना। तो ये फ़ायदा है, बिल्कुल फ़ायदा है। आपका आय भी हो जाएगा, आपका प्लेसमेंट भी लग जाएगा, उसके बाद भी कोर्स कीजिए। आप आगे का पढ़ाई जारी रखिए रखिए। आप जॉब करते हुए भी आप पढ़ाई जारी रख सकते हैं। अब देखिए इसमें स्कोप का बात है, ऑल इंडिया, ये तो ऑल इंडिया है, प्राइवेट और गवर्नमेंट ऑल इंडिया, जहाँ जाइएगा हर स्टेट में है, ठीक है। इसमें बहुत ज़्यादा ऑप्शन है, इसमें गवर्नमेंट जॉब में भी बहुत ज़्यादा ऑप्शन है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इस तरह जो भी ब्रांच है उसमें गवर्नमेंट जॉब भी बहुत ज़्यादा मिलता है। अब 10th के बाद क्या करें, मैं मेरा एडवाइस तीसरा, डिप्लोमा इन डिजिटल मार्केटिंग। दोस्तों ये डिजिटल का ज़माना है, किसका हाथ में मोबाइल नहीं है। एक बच्चा उठता है सोकर मोबाइल खोजता है, खाने पीने के बाद तुरंत सबका हाथ में मोबाइल रहता है, डिजिटल का ज़माना है। Facebook, social media, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, net, internet या जो भी देखिए, news, media reporter, digital India, तुरंत कहाँ क्या होता है तुरंत पता चलता है। इसका तो बम बम है, इसका तो वो इतना अभी ये कोर्स इतना पॉपुलर है ना। आप ये कीजिए, आप अगर मान लीजिए सरकारी जॉब नहीं है, आप अपना घर में कैफ़े खोलिए, दुकान खोलिए या छोटा सा गुमटी जैसा बैठ के खोल दीजिए, कुछ भी कीजिए, आप, आप एकदम बम बम रहिएगा। आप आपको खाने पीने के लिए, आपका रोजगार के लिए सोचना नहीं पड़ेगा, आपके पास आदमी हमेशा जाएगा। अब देखिए तो इसमें क्या क्या है, देखिए डिप्लोमा इन डिजिटल मार्केटिंग में S O E search engine optimization, ये बहुत बहुत धाकड़ है, मैंने बहुत अच्छा डिजिटल मार्केटिंग में ये बहुत अच्छा है। जैसे यूट्यूब में हम हम लोग कोई चीज़ सर्च करते हैं, गूगल में कोई सर्च करते हैं, तो कोड जो होता है वो कीवर्ड आपको पता लगाना होता है किसका सबसे ज़्यादा तूती बोलता है, कौन अभी यहाँ वायरल है, किस कौन कीवर्ड लगाएं ताकि ये तुरंत आदमी खोजेगा, सर्च करेगा, तुरंत ये इसमें पहुँच जाएगा। आगे है ईमेल मार्केटिंग है, वेब डिजाइनिंग है, ग्राफिक डिजाइनिंग है, इस सब में तो खूब पैसा है। वीडियो एडिटिंग, वीडियो हम लोग कोई चीज़ बनाते हैं, अभी देखते हैं यूट्यूब में डालो, फेसबुक में डालो, इंस्टाग्राम में डालो, एडिटिंग करते हैं, फोटो भी एडिटिंग करते हैं। तो इसमें गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों में ऑप्शन है, लेकिन गवर्नमेंट नहीं के बराबर मान के चलिए, प्राइवेट ही चलिए मान के चलिए ज़्यादा। पीरियड ये आठ महीना से एक साल का कोर्स है। उसके बाद इसमें फ़ी जो है पचास हज़ार से नीचे गवर्नमेंट में है और प्राइवेट में पचास हज़ार से दो हज़ार के बीच। अब इंस्टीट्यूट और प्लेसमेंट देखते हैं तो मल्टीनेशनल कंपनियां इसमें प्लेसमेंट देती है। अगर प्लेसमेंट लेना है तो प्राइवेट में आपका आराम से तीन से पाँच के बीच हो जाएगा। जैसे जैसे एक्सपीरियंस बढ़ेगा आपको आगे भी हो जाएगा, यानी आगे सैलरी बढ़ते रहेगा। इंस्टीट्यूट इसमें I M Indore, I I M Indore, D A V V Indore, Symbiosis Symbiosis university of applied science, ये सब प्रमुख हैं। अब दोस्तों माई एडवाइस में अगला डिप्लोमा इन फार्मेसी। बीमार होएगा दवा लीजिएगा, कौन नहीं बीमार होता है? कोई आदमी बोले कि हम कभी बीमार नहीं हुए, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो उसका भी क्षेत्र है, इसमें ड्रग स्ट्रक्चर, फार्मेसी लो और कोर्स होते हैं। इसमें गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों जगह आपको जॉब मिल जाएगा। दो साल का कोर्स होता है। फीस इसमें पचास हज़ार से नीचे आपका गवर्नमेंट में, प्राइवेट में आपको एक लाख से तीन लाख के बीच लगता है। मोटा मोटी वेरी कर सकता है, अपना अपना इंस्टीट्यूट अपना अपना रेट रखते हैं। प्लेसमेंट दो से पाँच के बीच आपको प्लेसमेंट हो जाएगा, नहीं तो आप अपना भी कारोबार कर सकते हैं। आप इसमें भी मार्केटिंग कर सकते हैं, आप अपना दुकान भी खोल सकते हैं, सरकारी जॉब भी प्राप्त कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट इसका ये तो ऑल इंडिया है, हर स्टेट में इसका आपको मिलेगा डिप्लोमा कोर्स के लिए। इसमें ज़्यादा टेंशन नहीं है, आप चाहें तो इसको भी कर सकते हैं। माई एडवाइस 10th के बाद क्या करें, अगला पांचवा नंबर में है डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर साइंस। खाओगे पियोगे तो उपजाओगे तब ना, कैसे ज़्यादा पैदावार होगा, कहाँ से पैदावार होगा, किस तरह का मिट्टी चाहिए, कैसा उर्वरक देंगे। तो इसमें बहुत से कोर्स हैं, जैसे देखिए diploma in food processing, diploma in seed technology, diploma in organic farming, diploma in agro product, green house effect है। इसमें भी गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों इंस्टीट्यूट है, दोनों तरह आप जॉब कर सकते हो। पीरियड छः महीना से दो साल। फी जो है इसमें पच्चीस हज़ार से नीचे गवर्नमेंट में और पचास से एक लाख के बीच प्राइवेट में। ये जो है डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर भी प्राय प्राय सब स्टेट में आपको मिलेंगे, कहीं कम कहीं ज़्यादा, लेकिन ये भी ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन ज़्यादा ये सब भी प्राइवेट ही हैं। आप देखिए इसमें से institute Punjab agriculture university, lovely professional university, इसके बारे में तो बच्चा बच्चा जानता है, इसका तो प्रचार भी दुनिया भर दे रहता है। संस्कृत यूनिवर्सिटी मथुरा में है, यूपी में। आनंद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो गुजरात में है। तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, उसके बाद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, इसके बारे में भी जानते हैं। तो दोस्तों आपको जो बताए ये कोर्स आप कीजिए, आप निश्चित रूप से एक दिन हमारा नाम लीजिएगा। और अगर आपको कोई क्वेरी हो, किसी तरह का आपका मन में और भी प्रश्न उठता हो तो आप कमेंट करें, उसका उत्तर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। फिर आप ये बताएं कि हम अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड, जोहार झारखंड।